नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. आइए जानते हैं आज क्या है आपके तारे का संदेश, आपके नाम बताएंगे आपकी राशि के अनुसार। साथ ही जानेंगे आज क्या है आपके लिए खास उपाय। शुरू करते हैं पंचांग से। 23 जुलाई 2023 दिन रविवार, श्रावण मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, पंचमी तिथि रहेगी सुबह ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट तक, फिर षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। उत्तरा फागुनी नक्षत्र रहेगा शाम को सात बजकर सैंतालीस मिनट तक, फिर हस्त नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा कर्क राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य भी चंद्रमा कन्या राशि में गोचर कर रहे हैं और भगवान सूर्य कर्क राशि में गोचर कर रहे हैं। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा दोपहर बारह बजे से दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट तक। दिशा राहु काल का समय होगा शाम को पाँच बजकर पैंतीस मिनट से सात बजकर अठारह मिनट तक और दिशा शूल है पश्चिम दिशा, तो आज पश्चिम दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें और जो भी महत्वपूर्ण काम करना है अभिजीत मुहूर्त में कर लीजिएगा तो आपके कार्य अवश्य सफल होंगे। चलिए शुरू करते हैं आपके तारे। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले हर काम आज सावधानी से करें, मन की चिंता दूर होगी, परिवार की सलाह को मानने से फायदा होगा, उधार लेन देन से आज बचना होगा, नेगेटिविटी को किसी भी तरह से बढ़ने ना दें। शुभ रंग गोल्डन। उपाय भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। वृष राशि, नई योजना बनाने का समय है, धन प्राप्ति का योग है, आपका सम्मान और बढ़ेगा। वाणी का प्रयोग सोच समझकर करना होगा, कोई भी काम जल्दबाजी में करने से बचें। शुभ रंग केसरिया। उपाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। मिथुन राशि, परिवार में सुख बढ़ेगा, व्यापार में आ रही बाधाएं दूर होंगी, आपके खर्चों में बढ़ोतरी होगी, प्रॉपर्टी से संबंधित फैसला सोच समझकर करना होगा, क्रोध से बचना होगा। शुभ रंग भूरा। उपाय भगवान गणेश की आरती करें।
कर्क राशि। कर्क राशि वालों का मन उत्साहित रहेगा, परिवार से सहयोग प्राप्त होगा, आपकी मेहनत का अच्छा फल मिलेगा, संतान की ओर और ध्यान देना होगा, प्रॉपर्टी में निवेश से बचें। शुभ रंग हल्का पीला। उपाय, भगवान शिव को जल अर्पित करें। अब वक्त हो गया है सवाल लेने का। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहाँ से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम आपको बताते हैं। अभी सवाल ले रहे हैं उनका नाम है सुरेश पाटिल। सुरेश पाटिल जी ध्यान से सुनिएगा। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 14 सितंबर 1985, सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट, मुंबई का जन्म है। इनका सवाल है कि ये बिजनेस करते हैं, बिजनेस में जितना प्रॉफिट होना चाहिए उतना प्रॉफिट नहीं हो रहा है, क्या बिजनेस कंटिन्यू करें या इसे रोक दें। सुरेश पाटिल जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। अभी आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। आपकी वृश्चिक लग्न की कुंडली है और सिंह राशि है। आपका जन्म पूर्व फागुनी नक्षत्र के तृतीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी राहु की महादशा चल रही है जो फरवरी 2018 से शुरू हुई है और ये फरवरी 2036 तक चलेगी। और राहु की महादशा में शनि की अंतर्दशा चल रही है जो अप्रैल 2023 से फरवरी 2026 तक चलेगी। तो राहु की महादशा में शनि की अंतर्दशा चल रही है। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये 8 नंबर लिखा हुआ है ये है वृश्चिक लग्न, और वृश्चिक लग्न का स्वामी मंगल 9 डिग्री का जाकर बैठा है 10वें घर में। साथ ही बुध 20 डिग्री, सूर्य 27 डिग्री और चंद्रमा 20 डिग्री के बैठे हुए हैं। और भाग्य का स्वामी है चंद्रमा और लाभ स्थान का स्वामी है बुध। तो भाग्येश और लाभेश दोनों जो है कर्म स्थान में बैठे हुए हैं और साथ ही कर्म स्थान का स्वामी सूर्य भी यहीं बैठा हुआ है। चार चार ग्रह बैठे हैं। आपकी कुंडली के हिसाब से आप धैर्य रखिए, अगले साल से 2024 से व्यापार में स्थिति आपके लिए अनुकूल बनना शुरू होगी और धीरे-धीरे आपका बिजनेस ग्रो करने लगेगा। यदि आप गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई काम करते हैं, गवर्नमेंट से कोई आजकल कॉन्ट्रैक्ट लेकर के उनके लिए कोई माल सप्लाई करते हैं, तो उसमें आपको ज़्यादा प्रॉफिट होने की संभावना है। यानी सरकार को सर्विस देना और उससे पैसा कमाना आपके लिए ज़्यादा लाभदायक होगा। कोई भी प्रोडक्ट आप गवर्नमेंट को सप्लाई करेंगे उसमें अच्छा फ़ायदा कमाएंगे। उपाय क्या करें जिससे आपका बिजनेस अच्छा चले? भाग्य का स्वामी चंद्रमा है। सवा ग्यारह रत्ती का मोती सोमवार के दिन सबसे छोटी उंगली में चांदी की अंगूठी में धारण कर लें। दूसरा उपाय, नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करें। ये दो उपाय करिए, भगवान की कृपा से आपका बिजनेस धीरे-धीरे चलने लगेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशि की। इसके साथ ही यदि आपके मन में सवाल हो तो आप भी कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, तो आगे आगे जो कार्यक्रम आएंगे उनमें आपके सवाल शामिल करेंगे। सिंह राशि। सिंह राशि वालों का आज मान सम्मान बढ़ेगा, धन की प्राप्ति का योग है, किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात होगी, व्यापार की तरक्की के लिए किए गए प्रयास सफल होंगे। क्रोध में किसी से कोई बात कहने से बचें। शुभ रंग लाल। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। कन्या राशि, मन की टेंशन दूर होगी, भाग्य का साथ मिलेगा, धन प्राप्ति के नए रास्ते बनेंगे, आलस्य छोड़कर काम करना होगा, यात्रा से लाभ होगा। शुभ रंग मरून। उपाय, ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करें। तुला राशि, अपने खर्चों को कंट्रोल करें, लंबी दूरी की यात्रा से बचें, सुख सुविधाओं की प्राप्ति होगी, कहीं दूर से अच्छी खबर मिलेगी, सेहत पर ध्यान देना होगा। शुभ रंग सिल्वर कलर। उपाय, दुर्गा जी की आरती करें। वृश्चिक राशि, धन लाभ का योग बन रहा है, अपने हुनर को निखारने का समय है, लोग आपकी बात मानेंगे, अहंकार की भावना रखने से नुकसान होगा, अपनी सेहत पर ध्यान देना होगा। शुभ रंग हल्का लाल। उपाय, हनुमान जी की आरती करें।
अब वक्त हो गया है एक और सवाल लेने का। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहाँ से आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है गीता ओझा। गीता ओझा जी ध्यान से सुनिएगा। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 18 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे, सुबह सात बजे लखनऊ का जन्म है। इनका सवाल है कि मैरिज कब होगी। गीता ओझा जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। आपकी मीन लग्न की कुंडली है और तुला राशि है। आपका जन्म विशाखा नक्षत्र के द्वितीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी शनि की महादशा चल रही है जो जुलाई 2006 से शुरू हुई है और ये जुलाई 2025 तक चलेगी। और शनि की महादशा में बृहस्पति की अंतर्दशा जनवरी 2023 से शुरू हुई है और ये जुलाई 2025 तक चलेगी। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये 12 नंबर लिखा हुआ है ये है मीन लग्न, और मीन लग्न का स्वामी बृहस्पति जाकर 12वें घर में बैठा है 16 डिग्री का केतु के साथ। सातवें घर का स्वामी है बुध और बुध लग्न में बैठा है 21 डिग्री का। साथ ही लग्न में मंगल 16 डिग्री, सूर्य 3 डिग्री और शनिदेव भी बैठे हैं 26 डिग्री के। आप मांगलिक हैं। आपकी कुंडली के हिसाब से जो मैरिज का समय बनेगा वो नवंबर 2023 से, यानी इसी साल से नवंबर 2023 से जून 2025 के बीच में शादी के अच्छे योग हैं, यानी शादी का समय आने वाला है। अभी से आप प्रयास शुरू कर दीजिए, अच्छे रिश्ते तलाशना शुरू कर दीजिए और जो समय बताया उसमें आप फैसले कर सकते हैं। उपाय क्या करना है, उपाय नोट करिए। पहला उपाय, भगवान गणेश की पूजा करनी है प्रतिदिन और बुधवार के दिन भगवान गणेश के मंदिर में हरे दूब घास की माला चढ़ानी है और बेसन के लड्डुओं का भोग लगाकर प्रसाद बांटना है। दूसरा उपाय, हर बृहस्पतिवार के दिन पीली चने की दाल भीगी हुई कम से कम 1 किलो और उसमें गुड़ रख करके गौ माता को खिलाना है। ये दो उपाय रेगुलर करने हैं और भगवान शिव की पूजा प्रतिदिन करनी है। भोलेनाथ को जल चढ़ाइए, आरती करिए और मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करिए। ये करना शुरू करिए, जो भी बाधाएं आ रही हैं वो दूर होंगी और अच्छी शादी आपकी हो जाएगी।
तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए कमेंट बॉक्स में अपनी बर्थ डिटेल लिखिए और साथ ही अपना सवाल लिख दीजिए, वहां से उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। आगे बात धनु राशि की। धनु राशि वालों को अपनी कार्य कुशलता बढ़ाने का ये समय है। कुछ नया ज्ञान सीखने में अपना टाइम लगाएं। आपके रुके हुए काम पूरे होंगे। कहीं घूमने जाने की योजना बनेगी। उन्नति के लिए किए गए प्रयास सफल होंगे। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, गायत्री मंत्र का एक माला जाप करें। मकर राशि, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। मन की उलझन दूर होगी। परिवार में सुख शांति बढ़ेगी। काम में आ रही रुकावटें दूर करने में आप सफल होंगे। नए लोगों से मुलाकात होगी। शुभ रंग नीला। उपाय, सुंदरकांड का पाठ करें। कुंभ राशि, आज अच्छी खबर आपको मिलेगी। इमोशनल होकर कोई भी फैसला आप करने से बचें। परिवार से सहयोग प्राप्त होगा। धन लाभ के लिए अपने प्रयास और बढ़ाना होगा। संतान से सुख मिलेगा। शुभ रंग नारंगी। उपाय, भगवान शिव की आरती करें। मीन राशि, नई योजना पर काम करने का समय है। अपने हुनर का इस्तेमाल आपको करना होगा। परिवार के साथ वक्त बीतेगा। प्रॉपर्टी में निवेश करने से बचें। हर काम सोच समझकर करना होगा। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान विष्णु की आरती करें। अब वक्त है आज के उपाय का। क्रोध पर काबू पाने के लिए ये अचूक उपाय करें। क्या करना है आपको? सफेद रंग के कपड़े ज्यादा पहने, ज्यादा पानी पीने की आदत डालें, सोमवार के दिन चीनी का दान करें, ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। ये उपाय करना शुरू करिए। क्रोध पर धीरे-धीरे आप कंट्रोल करने में कामयाब होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।